हेलो स्टूडेंट, अब हम लोग डिस्कस करेंगे another part BODY FLUID AND BLOOD का, ठीक है, जिसमें इंक्लूडेड है ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट को हम लोग WBC भी बोलते हैं। Then type of leucocytes, then platelets के बारे में हम लोग डिस्कस आउट करेंगे and the mechanism which is involve in coagulation. अब हम लोग बात करते हैं another type of formed element that is WBC, ठीक है। WBC को हम लोग जो है ल्यूकोसाइट्स भी बोलते हैं। अगर इनका कलर देखेंगे ये एक कलरलेस होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ पर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट नहीं होता है। अगर इसके इम्पोर्टेंट फंक्शन की बात किया जाए तो इसका जो है वेरियस पॉइंट ऑफ फंक्शन होता है। अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट देखा जाए कि ये जितने भी माइक्रोब्स होते हैं या फॉरेन मटेरियल्स होते हैं, ठीक है, उनसे लड़ने झगड़ने का काम, उनसे फाइट करने का काम और हमारी बॉडी को जो है बचाने का काम या डिफेंस देने का काम इन WBCs का होता है, ठीक है। जैसे हम लोगों ने आरबीसी में देखा था जो प्रोसेस होता है फॉर्मेशन ऑफ आरबीसी, उसे हम लोग जो है एरिथ्रोपोइसिस बोलते हैं। वैसे अगर देखा जाए जो WBCs का प्रोसेस होता है डेवलपमेंट का, उसे हम लोग बोलते हैं ल्यूकोपोइसिस, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं मॉर्फोलॉजी के रिगार्डिंग। तो इनके साइज में क्या वेरिएशन आता है। ये बेसिकली जो, अ, ये WBCs होते हैं ये लार्जर साइज के होते हैं, ठीक है, दान आरबीसी। डायमीटर की अगर बात किया जाए तो इनका जो है 12 से लेकर 20 माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है। शेप में क्या होता है, इनका आकार निश्चित नहीं होता, मतलब इरेगुलर शेप के भी हो सकते हैं और राउंडेड शेप के भी हो सकते हैं, ठीक है। नंबर्स में देखा जाए तो जैसे मैंने आप लोग को पहले बताया, इनका नंबर जो होता है या आरबीसी काउंट होता है वो लेस, लेस होता है एज कंपेयर टू आरबीसी, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो कितने पाए जाते हैं, ये 5000 से लेकर 10000 सेल्स पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड में ये पाए जाते हैं, इतना अमाउंट इनका प्रेजेंट रहता है। होता क्या है, अगर आप लोग जो है कुछ, अ, एनाटॉमिकल टर्म्स देखेंगे जैसे ल्यूकोसाइटोसिस। ल्यूकोसाइटोसिस बेसिकली क्या होता है, जब WBC का काउंट जो है एबनॉर्मली इंक्रीज होता है उसको हम लोग ल्यूकोसाइटोसिस बोलते हैं, और जब WBC का काउंट एबनॉर्मली डिक्रीज होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं ल्यूकोपेनिया, ठीक है। तो ल्यूकोसाइटोसिस ल्यूकोपेनिया में कंफ्यूज मत होइएगा, एक का काउंट क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है और दूसरे का डिक्रीज हो रहा है। और जो थर्ड पॉइंट है that is leukaemia, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें एबनॉर्मली जो है ये जो WBC का काउंट है वो इंक्रीज होता रहता है, मीन्स इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, it is uncontrollable, ठीक है, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं ल्यूकेमिया। स्ट्रक्चर की बात किया जाए तो यहाँ पर जो है न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है, दैट इसलिए इसलो, इसको हम लोग बोलते हैं it is nucleated cell, okay. And ये कंटेन करता है इंट्रासेलुलर ऑर्गेनल।
नेक्स्ट बात करते हैं लाइफ स्पेन की। जैसे आरबीसी के हम लोगों ने देखा था 120 डेज की लाइफ स्पेन होती है, लेकिन इसमें अगर देखा जाए इनकी बहुत ही कम लाइफ स्पेन होती है, ठीक है। ये कुछ दिन के लिए, फ्यू डेज के लिए जो है जिंदा रहते हैं, लाइव रहते हैं ब्लड में, क्योंकि इनको फाइट करना होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। जब ये फाइट करते हैं तो वहीं पर उनकी डेथ हो जाती है, वापस ही लौट कर नहीं आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं कि जो डब्ल्यू बी सीज होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं। डब्ल्यू बी सीज को जो है दो टाइप में बांटा गया है। फर्स्ट इज द ग्रैन्यूल, ठीक है, ग्रैन्युलोसाइट्स में, and other one is the agranulocytes, ठीक है। जो ग्रैन्युलोसाइट्स होते हैं वो जो है ग्रैन्यूल्स कंटेन करते हैं। अगर आप लोग इसमें देखोगे जब इसकी स्टेनिंग होती है तो ये जो है सेल क्या करते हैं, ये जो है स्टेन को ले लेते हैं एंड यहाँ पर जो डॉट डॉट कलर का जो स्ट्रक्चर ये ग्रैन्यूल्स दिखते हैं, ठीक है, वो प्रेजेंट रहते हैं ग्रैन्युलोसाइट्स में, ठीक है। लेकिन ए ग्रैन्युलर की अगर हम बात किया जाए तो ए लगाए मीन्स यहाँ पर जो है ग्रैन्यूल्स एबसेंट रहते हैं या बिल्कुल लेस अमाउंट में प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है, तो ये एबसेंट रहते हैं। सो, अगर देखा जाए कि कितने टाइप्स के होते हैं, जैसे ग्रेनुलोसाइट्स एंड ए ग्रेनुलोसाइट्स जो है दो टाइप के डब्ल्यू बी सीज होते हैं। तो ग्रेनुलोसाइट्स में कौन कौन से टाइप के जो है आ जाएंगे सेल्स, तो पहला जो होता है that is neutrophil, second one is the eosinophil and the third one is the basophil, ठीक है। वैसे अगर देखा जाए एक ग्रैनुलर में, एक ग्रैनुलोसाइट्स में बेसिकली ये जो है लिम्फोसाइट्स प्रेजेंट रहते हैं, टी लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट, वैसे जो है मोनोसाइट्स प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ टाइप के जो है डब्ल्यू बी सीज होते हैं। सो, अगर हम लोग एक एक करके इसको समझते हैं, इसके जो देखा जाए कि कितना अमाउंट जो है ये ओवरऑल कवर अप करते हैं हमारे पूरे डब्ल्यू बी सीज में, ठीक है। तो पहले हम बात करते हैं न्यूट्रोफिल्स की। न्यूट्रोफिल्स बेसिकली 60 टू 70% जो है प्रेजेंट रहते हैं इन आर डब्ल्यू बी सीज में, वो ऑल ओवर देखा जाए तो 60 टू 70% प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। इसके डिस्क्रिप्टिव पार्ट अगर हम लोग देखते हैं तो बेसिकली होता क्या है, जो न्यूट्रोफिल्स होते हैं ये कंटेन करते हैं, इनके जो न्यूक्लियस को आप लोग देखोगे तो ये 2 या 4 लोब्स जो है यहाँ पर ये प्रेजेंट रहते हैं न्यूक्लियस में, और ये आपस में जो है कैसे कनेक्टेड रहते हैं by a thin filaments, okay. And अगर आप लोग देखोगे इसमें जो इसका जो साइटोप्लाज्मिक पार्ट रहता है वो जो है एक स्टेन लेता है लाइट पिंक कलर का या रेडिश पर्पल कलर का, ठीक है। और डायमीटर की जब हम लोग बात करते हैं तो डायमीटर इसका अराउंड होता है टेन टू ट्वेल्व माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है, ठीक है। फंक्शन की अगर हम लोग बात करते हैं, ये फंक्शन एरिया है, ठीक है। अगर फंक्शन की अगर इसकी बात किया जाए तो ये फैगोसाइटोटिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं, जितने माइक्रोब्स होते हैं, अदर सब्सटेंसेस हैं, उनको जो है खाने का काम, फैगोसाइटाइज करने का काम इन सेल का होता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए that is the eosinophil.
ये ऑल टोटल कितने प्रेजेंट रहते हैं हमारे ऑल टोटल डब्ल्यू में? तो दो से चार परसेंट अमाउंट में ये प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है? न्यूक्लियस इनका बाइलोब्ड रहता है, ठीक है? और साइटोप्लाज्म ग्रैन्यूल्स जो है ये क्या स्टेन करते हैं? यहाँ के जो ग्रैन्यूल्स होते हैं वो स्टेन करते हैं ऑरेंज रेड या ब्राइटेस्ट रेड कलर, ठीक है? अगर इसका देखा जाए कितना जो है डायमीटर ये कवर अप करते हैं, ये इनका डायमीटर होता है टेन टू ट्वेल्व माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है, ठीक है? एंड अगर इसके फ़ंक्शन की बात किया जाए तो ये बेसिकली जो है ये रिलीज़ करते हैं certain chemicals at the time of allergic reaction, ठीक है? एज वेल एज ये कई सारे जो वॉर्म्स पैरासाइट्स होते हैं उनको भी, इनके ऊपर भी ये अटैक करते हैं, ठीक है? बेसोफिल्स की अगर हम बात करें तो बेसोफिल्स ऑल टोटल कितना कवर करते हैं, इनका अमाउंट कम होता है, that is point five से लेकर वन परसेंट जो है W B Cs all total W B Cs में ये प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है? तो अगर देखा जाए इनके बात कर लेते हैं स्ट्रक्चर की, तो जो इनका न्यूक्लियस होता है ये बेसिकली कंटेन करता है two indistinct lobe, okay? And जो साइटोप्लाज्मिक ग्रैन्यूल होता है वो क्या जो है स्टेन आउट करता है, वो स्टेन करता है ब्लू पर्पल, ठीक है? तो आप लोग इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो इसका डिनोटेड लग भी रहा है देखने में, तो ये जो स्टेन लेता है। अगर इसमें देखा जाए डायमीटर कितना होता है तो आठ से दस माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है, ठीक है? ये बेसिकली इनका फंक्शन की बात किया जाए तो ये जो है रिलीज करते हैं हिस्टामिन जो कि प्रमोट करता है इन्फ्लेमेशन को, एंड हिपैरिन, ठीक है, जो कि जो है प्रिवेंट करता है क्लॉट के फॉर्मेशन में, ठीक है? तो ये इसका फंक्शन हो जाएगा। नेक्स्ट अगर देखा जाए that is another type of WBC, that is agranulocytes. जो एग्रेनुलोसाइट्स होते हैं उसमें जो है बेसिकली क्या होता है, ये lymphocytes, T and B lymphocytes. तो ऑल टोटल कितना वॉल्यूम कवर अप करते हैं, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है? इनके स्ट्रक्चर का देखा जाए तो ये राउंडेड इनका न्यूक्लियस होता है और साइटोप्लाज्म जो होता है, अब आप लोग देखोगे इसमें जो है ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट नहीं है, ठीक है? जो साइटोप्लाज्म होता है बेसिकली एक पतली सी रिंग बनाता है अराउंड this nucleus, तो आप लोग इसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं, ठीक है? और डायमीटर ऑल टोटल कितना कवर अप करता है, तो डायमीटर ही कवर करता है अराउंड सिक्स टू नाइन, ठीक है? डायमीटर जो है माइक्रोमीटर डायमीटर इसका होता है। नेक्स्ट अगर देखा जाए इसके फंक्शन की बात किया जाए तो फंक्शन में बेसिकली ये एक्टिव कब होता है, at time of antigen and antibody reaction के दौरान, ठीक है? जो बी सेल्स होते हैं ये बेसिकली कहाँ पर डेवलप होते हैं, ये प्लाज्मा सेल्स में डेवलप होते हैं और क्या सिक्रीट करते हैं, एंटीबॉडीज़ को, एंटीबॉडीज़ का सिक्रीशन करते हैं, ठीक है? ऐसी टी सेल्स की अगर बात किया जाए तो ये किस में हेल्प आउट करते हैं, ये जितने भी वायरसेस होते हैं, कैंसर सेल्स होते हैं, ठीक है, उन पे अटैक करते हैं, साथ साथ उनको फर्दर ये किल अप करते हैं।
मोनोसाइट्स की जब हम लोग बात करते हैं, जो मोनोसाइट्स होता है वो बेसिकली जो है तीन से एट परसेंट जो है WBC में प्रेजेंट रहता है, ठीक है। एंड अगर देखा जाए इसके स्ट्रक्चर की बात किया जाए, जो न्यूक्लियस होता है इसका राउंड होता है या फिर कह सकते हैं किडनी शेप का समहाउ इसका स्ट्रक्चर होता है, या फिर हॉर्सशू शेप का होता है, हॉर्सशू मीन्स घोड़े की नाव की तरह, ठीक है। और ये जो है कंटेन करता है more cytoplasm as compare to lymphocytes, ठीक है। इसका डायमीटर की अगर हम बात किया जाए तो जो है ट्वेल्व टू ट्वेंटी माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है। फंक्शन की अगर हम बात करते हैं तो इनका फैगोसाइटोसिस फंक्शन होता है, मींस ये जो है मतलब कह सकते हैं कैसे एक्ट करते हैं, एज अ फिक्स्ड या वॉन्डरिंग मैक्रोफेज की तरह एक्ट करते हैं। फिक्स एंड वॉन्डरिंग में फ़र्क क्या है, जो फिक्स होता है, जो हमारे जितने भी ऑर्गन या टिश्यू होते हैं वहाँ पर जो है ये मैक्रोफेजेस फिक्स रहते हैं, जहाँ पर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक होता है तो उस दौरान वहाँ पर ये अपना एक्शन परफॉर्म करते हैं। जो वॉन्डरिंग होते हैं मतलब ये मोबाइल होते हैं, ये घूमते रहते हैं, ठीक है, ये ब्लड में पूरा जो है घूमते रहते हैं, सर्कुलेट आउट करते रहते हैं, जहाँ पर भी इन्फेक्शन देखते हैं वहाँ से रिलीज होकर अपना एक्शन परफॉर्म करते हैं। तो इस तरह जो है ये इनको डिस्टिंग्विश किया गया है। तो ये कुछ प्रकार के हमारे जो है WBCs थे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं regarding the platelets. Platelets basically क्या होता है, ये स्मॉल इनका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और ये इनका इन्वॉल्वमेंट किसमें होता है, ब्लड के क्लॉटिंग में। किसी प्रकार की जब इंजरी हो जाती है तो कई सारे केमिकल रिएक्शंस अकर होते हैं और हमारा क्लॉट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। मॉर्फोलॉजी की अगर हम बात करते हैं तो नॉर्मल साइज क्या होता है, ये स्मॉलेस्ट ब्लड सेल होते हैं और इनका डायमीटर की अगर बात किया जाए तो दो से पाँच माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है। साइज बेसिकली ओवल शेप के होते हैं, अंडाकार के होते हैं या फिर राउंडेड इनका शेप होता है, ठीक है। Sorry, it's not size, it is shape, okay. Number की अगर बात किया जाए तो ये जो है फिफ्टीन हंड्रेड थाउजेंड से लेकर forty hundred thousand cells per micrometer of litre में प्रेजेंट रहते हैं, ठीक। स्ट्रक्चर की बात किया जाए, ये जो है बाउंडेड रहते हैं पूरे प्लाज्मा मेम्ब्रेन से और ये कुछ ऑर्गेनल्स कंटेन करते हैं अपने साइटोप्लाज्म में। साथ साथ साइटोप्लाज्म में जो प्रोटीन है, एंजाइम है, हार्मोन्स, ये भी प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। लाइफ स्पेन की अगर बात किया जाए तो इनकी लाइफ स्पेन कितनी होती है, पाँच से नाइन डेज की इनकी लाइफ स्पेन होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं regarding the blood coagulation. Blood coagulation की जब हम लोग बात करते हैं तो इसमें हम लोग ये चीज़ देखते हैं जो जब किसी प्रकार हमारे ब्लड वेसल्स में इंजरी हो जाती है, डैमेज हो जाते हैं, तो कई सारी सेट ऑफ रिएक्शंस वहाँ पर अकर होती हैं, ठीक है, जिस जो कि क्या करती हैं, ये ब्लड के लॉस को रोकती हैं ताकि वहाँ पर जो है ब्लड का लॉस ना हो, ठीक है। तो ये जितनी भी सीक्वेंस ऑफ रिएक्शंस अकर होती हैं जो कि ब्लड के लॉस को रोकती हैं, प्रिवेंट करती हैं, उसको हम लोग बोलते हैं हीमोस्टैसिस, ठीक है। होम्योस्टैसिस और हीमोस्टैसिस में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो ये जो हीमोस्टैसिस की कंडीशन होती है, बेसिकली यहाँ पर तीन स्टेजेस का इन्वॉल्वमेंट होता है। पहला होता है वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन, ठीक है, इसको हम लोग वैस्कुलर स्पाज्म भी बोलते हैं। Second is the formation of platelet plug, ठीक है, and third one is the blood coagulation. तो एक एक करके हम लोग जो इसको स्ट्रक्चर को समझ लेते हैं। पहला जो होता है दैट इज द वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन, ठीक है। तो वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन नाम से डिनोटेड है, वेसल्स में क्या हो रहा है, कॉन्स्ट्रिक्शन हो रहा है, ठीक है, उनकी वॉल्स क्या हो रही है, कॉन्ट्रैक्ट हो रही है। तो इस मान लीजिए अगर किसी प्रकार यहाँ पर इंजरी हो गई, ठीक है, तो यहाँ पर ब्लड का लॉस हो सकता है। तो यहाँ पर जो वेसल्स होती हैं वो क्या करती हैं, कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पर अकर होता है, ताकि ये क्या कर सकें, ये यहाँ पर जो है ब्लड के लॉस को रोक सकें, ठीक है। तो ये तो वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन की बात हो गई। फॉर्मेशन ऑफ प्लेटलेट प्लग की जब हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली होता क्या है कि हम ये जानते हैं हमारी जो ब्लड है वहाँ पर platelets प्रेजेंट रहती हैं, ठीक है, सेल्स कई प्रेजेंट रहती हैं, platelets भी प्रेजेंट रहती हैं। तो ये प्लेटलेट क्या करती हैं, ये प्लेटलेट जो है जाती हैं और उस एरिया को जो है ब्लॉक करने की कोशिश करती हैं, ठीक है। ये प्लेटलेट जो जो कि सर्कुलेट आउट होती हैं उस एरिया में जाती हैं और इस जो है जो इंजर्ड पार्ट है, जो ओपन पार्ट है, यहाँ पर एक प्लग का फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जब ये एडहेयर हो जाती हैं, ठीक है, एडहेयर होने के बाद जो है बेसिकली क्या होती हैं, ये कुछ केमिकल, ये एक्टिव होने के बाद ये रिलीज करती हैं कुछ सर्टेन केमिकल्स, ठीक है। सर्टेन केमिकल्स क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि जो है हम कह सकते हैं एटीपी है, ठीक है, एडीपी है, एडीपी है, एज वेल एज थ्रोम्बोजेन है, थ्रोम्बोजेन ए टू है, ठीक है, and we can say that और भी सारे जैसे जो है सेरोटोनिन है, ठीक है। तो ये जो है सारे जो केमिकल्स होते हैं इनका अपना अपना एक अलग फंक्शन होता है, ठीक है। जैसे सेरोटोनिन की अगर मैं बात बताऊं तो सेरोटोनिन जो है कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करती है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है और भी जो सारे सब्सटेंसेस होते हैं उनका अपना अलग फंक्शन होता है, ठीक है। जैसे थ्रोम्बोजेन ए टू है तो ये बेसिकली क्या करते हैं, ये और सेल्स को जो है, ये और प्लेटलेट सेल्स होती हैं उनको इन्वाइट करते हैं और कहते हैं कि आओ तुम भी यहाँ पर जो है प्लेटलेट का फॉर्म, मतलब यहाँ पर प्लग का फॉर्मेशन करो, ठीक है, ताकि वहाँ पर जो है अच्छे से जो है प्लेटलेट पूरी तरह अपना कवरिंग परफॉर्म कर ले और वहाँ से ब्लड का लॉस ना हो, ठीक है। तो ये पूरा जो है ये प्लेटलेट जो होती हैं ये पूरी तरह इस एरिया को ब्लॉक कर देती हैं, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं प्लेटलेट एग्रीगेशन, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये देख सकते हैं टेम्पररी यहाँ पर जो है किसका फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पर टेम्पररी फॉर्मेशन हो रहा है एक प्लेटलेट प्लग का, ठीक है, प्लेटलेट प्लग का फॉर्मेशन हो रहा है जो कि पूरे जो वेसल्स हैं उसको क्लोज करती हैं और ब्लड के लॉस को जो है होने से रोकती हैं, ठीक है। लेकिन ये प्रोसेस क्या होता है, टेम्प्रेरी होता है। अब हमें क्या चाहिए, स्ट्रेंथ चाहिए ताकि जो है यहाँ से ब्लड का जो है ये लॉस ना हो पाए, ठीक है, क्योंकि ये प्रोसेस टेम्प्रेरी है। तो इसलिए जो है यहाँ पर जो है हमें ज़रूरत पड़ती है एक थ्रेड लाइक मेश की, जिसको हम लोग बोलते हैं फाइब्रिन। तो अब हम थर्ड पॉइंट पे आ जाएंगे, थर्ड स्टेप पे आ जाएंगे। हमारा फॉर्मेशन भी हो गया प्लेटलेट प्लग का और उससे पहले वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन भी हो गया। अब हम बात करते हैं ब्लड coagulation की। जब ब्लड coagulation की जब हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली होता क्या है कि इसमें कई सारी सेट ऑफ रिएक्शन, जब प्लेटलेट प्लग बन गया तो यहाँ पर कई सारी सेट ऑफ रिएक्शंस अकर होती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारा जो है एक इनसॉल्युबल जो थ्रेड लाइक मैश होता है, ठीक है, उसका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और ये जो फाइब्रिन का फॉर्मेशन होता है ये बेसिकली इन्वॉल्व करता है कई सेवरल सेट ऑफ कह सकते हैं रिएक्शंस, ठीक है। तो इसमें बेसिकली होता क्या है, इन्वॉल्वमेंट किसका होता है, इसमें इन्वॉल्वमेंट होता है क्लॉटिंग फैक्टर्स का। क्लॉटिंग फैक्टर्स का अपना एक अलग एक्शन होता है ताकि जो है होते क्या है, हमारा जो फाइब्रिन है वो एक जो है उसका एक्टिवेशन हो पाए और ये फाइब्रिन क्लॉट का फॉर्मेशन कर पाए, ठीक है। तो बेसिकली हम अब हम बात करते हैं ब्लड coagulation की। ब्लड coagulation बेसिकली इन्वॉल्व करता है तीन स्टेजेस, ठीक है, तीन स्टेप इन्वॉल्व करता है। पहला क्या होता है, पहला तो जो है हम इसके थ्रू देखेंगे, ये हमारे जो क्या है, ये क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं, ठीक है, इनका एक्टिवेशन होता है तब जाकर हमारा इनसॉल्युबल मेश लाइक स्ट्रक्चर जो कि हम लोग फाइब्रिन बोलते हैं उनका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो पहले हम लोग देख सकते हैं इसके डायग्राम के थ्रू कि पहला जो स्टेप क्या होता है, पहला स्टेप होता है फॉर्मेशन ऑफ थ्रोम्बोजेन, ठीक है, जो थ्रोम थ्रोम थ्रोम्बिजेन होता है, प्रोथ्रोम्बिजेन, उसका फॉर्मेशन होता है, ठीक। उसके बाद जो है फॉर्मेशन फिर क्या होगा, फिर उसके बाद जो है जो हमारा प्रोथ्रोम्बिन है वो फर्दर कन्वर्ट होता है थ्रोम्बिन में, ठीक है, ये दूसरा जो स्टेप हो गया। एंड जो तीसरा स्टेप होता है that is the conversion of fibrinogen into fibrin, ठीक है। तो पहले हमें एक एक स्टेप पे जाना है। तो पहला स्टेप हमारा क्या था, प्रोथ्रोम्बिनेज का फॉर्मेशन। तो होता कैसे है, होता यह है कि इसमें दो पाथवे का इन्वॉल्वमेंट होता है, एक होता है एक्सट्रिंसिक पाथवे, एक होता है इंट्रिंसिक पाथवे। जो एक्सट्रिंसिक पाथवे होता है वो फास्ट होता है और जो इंट्रिंसिक पाथवे होता है वो एक स्लो प्रोसेस होता है, मतलब ये टाइम ले सकता है तीन से छः मिनट, ठीक है। जो एक्सट्रिंसिक पाथवे होता है यहाँ पर क्या होता है, टिश्यू डैमेज होता है आउटसाइड the circulation, ठीक है। अब टिश्यू का डैमेज जब अकर होता है, एक एक करके हम इसके स्टेप को समझते हैं। जब टिश्यू डैमेज हुआ, ठीक है, तो वहाँ का जो सेल्स होते हैं वो क्या रिलीज करते हैं, एक तरीके के फैक्टर को रिलीज करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं टिश्यू फैक्टर। टिश्यू फैक्टर को हम लोग जो है बोल सकते हैं थ्रोम्बो थ्रोम्बोप्लास्टिन भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग जो है टिश्यू फैक्टर भी बोल सकते हैं, थ्रोम्बोप्लास्टिन भी बोल सकते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, ये जो है एंटर करता है ब्लड में और वहाँ पर कई सारी रिएक्शन अकर होती हैं, ठीक है। रिएक्शन अगर होने के बाद जो फाइनल हमें ऑब्टेन होता है क्या होता है, एक्टिवेशन ऑफ फैक्टर टेन, ठीक है। कई कई सारे फैक्टर के एक्टिवेशन होने के बाद हमारा फैक्टर टेन का एक्टिवेशन होता है। ये फैक्टर टेन जो है ये फैक्टर फाइव के साथ मिलकर जो है बनाता है, प्रोथ्रोम्बिनेज बनाता है, ठीक है। किसकी प्रेजेंस में, प्रेजेंस ऑफ कैल्शियम, ठीक है। ऐसे ये तो एक्सट्रिंसिक फैक्टर की बात हो गई, जहाँ से हमारा जो टिश्यू फैक्टर रिलीज हुआ था और ये सर्कुलेशन में आया था। सर्कुलेशन में आने के बाद जो है सीक्वेंस ऑफ रिएक्शंस यहाँ पर अकर हुई थी और अल्टीमेटली हमें जो है हमारा जो फैक्टर टेन है उसका एक्टिवेशन हुआ था और फैक्टर फाइव के साथ मिलकर इसने क्या बनाया, प्रोथ्रोम्बिनेज का फॉर्मेशन किया in the presence of calcium. अब हम बात करते हैं इंट्रिंसिक फैक्टर की। इंट्रिंसिक फैक्टर में बेसिकली होता क्या है, ये जो हमारा डैमेज होता है वो हमारे एपिथेलियल सेल्स में होता है, ठीक है। एपिथेलियल सेल्स होती हैं ब्लड की, तो वहाँ पर जो है डैमेज अकर होता है, ठीक है। तो बेसिकली हमारे जो इसमें कोलेजन फाइबर्स पाए जाते हैं एपिथेलियल सेल्स में, वो एक्सपोज आउट हो जाते हैं, ठीक है। एक्सपोज आउट होने की वजह से क्या होता है, जो हमारा फैक्टर ट्वेल्व होता है वो एक्टिव हो जाता है। ट्वेल्व जब फैक्टर एक्टिव हुआ तो in the presence of enzyme जो है एक्टिवेशन होता है फैक्टर टेन का, ठीक है। अब अल्टीमेटली हमने देखा जब हमारा एक्सट्रिंसिक फैक्टर में भी एक्टिवेशन हुआ फैक्टर टेन का, वैसे ही हमारे जो है इंट्रिंसिक फैक्टर में भी एक्टिवेशन होता है फैक्टर टेन, ठीक है। तो ये एक्टिवेटेड फैक्टर टेन और साथ साथ फाइव, ठीक है, क्या बनाते हैं, प्रोथ्रोम्बिनेज बनाते हैं। तो ये दोनों अभी तक जो पाथवे अलग अलग चली थी, अब फिर एक में पाथवे चलेंगी, ठीक है। तो एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक फैक्टर ने क्या बनाया, किसका फॉर्मेशन किया, prothrombinase in the presence of calcium, ठीक है। सेकंड जो है हमारा इंट्रिंसिक फैक्टर में हम ये देख सकते हैं कि हमारे किसी प्रकार जब डैमेज, प्लेटलेट डैमेज हो जाती हैं तो ये जो है एक्टिवेटेड हो जाती हैं एंड ये रिलीज करती हैं प्रोथॉम सॉरी फॉस्फोलिपिड का ये रिलीज कराती हैं। तो अल्टीमेटली जो है ये क्या करती हैं, ये भी जो है एक्टिवेशन कराती हैं फैक्टर टेन का और वहाँ से हमारा प्रोथ्रोम्बिनेज बनता है, ठीक। तो पहला स्टेप तो कंप्लीट हो गया, that is the formation of prothrombinase. अब क्या होना है, अब होना है कन्वर्जन होना है प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में। तो इसके लिए हमें जो है किसकी इन्वॉल्वमेंट होगी, इसके लिए हमें एंजाइम की इन्वॉल्वमेंट होगी। तो एंजाइम हमारा जो ऑलरेडी बन चुका है, उसका फॉर्मेशन हो चुका है, दैट इज प्रोथ्रोम्बिनेज। तो प्रोथ्रोम्बिनेज जो है in the presence of calcium ये क्या बनाता है, प्रोथ्रोम्बिन को कन्वर्ट करता है प्रोथ्रोम्बिन में, ठीक है, अब एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अब ये प्रोथ्रोम्बिन का काम क्या होता है, प्रोथ्रोम्बिन फर्दर अब थर्ड जो है स्टेप में आएंगे, इस ये इसमें यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो है फिब्रिनोजन को कन्वर्ट कराने में हेल्प करता है, किसमें, लूज फिब्रिन में। यहाँ जो थ्रेड होते हैं वो लूज होते हैं, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर स्ट्रेंथ की जरूरत है ताकि जो यहाँ पर ब्लड का लॉस ना हो पाए। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो एक्टिवेटेड फैक्टर थर्टीन होता है वो ये लूज फिब्रिन को क्या देता है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। इससे हमारे क्या होता है, हमारे जो फिब्रिन के जो थ्रेड होती हैं वो स्ट्रेंथ आउट हो जाती हैं, ठीक है।
स्ट्रेंथ हो स्ट्रेंथेंड हो जाती हैं। फिर उसके बाद जो है क्या होता है, अब जब ये इसमें स्ट्रेंथ यहाँ पर मिल गई तो इसकी वजह से क्या होता है, ये ब्लड क्लॉट का फॉर्मेशन होता है। तो इस तरीके से हम ये देख सकते हैं कि जो हमारे जब फैक्टर्स का एक्टिवेशन होता है धीरे धीरे करके तो हमें जो है एक इंसॉल्युबल जो है मेश जो कि फिब्रिन है उसका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो फर्दर ये क्या कराते हैं, ये ब्लड का ब्लड क्लॉट का फॉर्मेशन कराते हैं। अब एक चीज़ आप लोग और देखेंगे, ये जो थ्रोम्बिन है, थ्रोम्बिन बेसिकली इसका जो है कह सकते हैं पॉजिटिव लूप भी है, ठीक है। ये क्या कराता है, ये एक तरीके से कह सकते हैं इसका फीडबैक इफेक्ट पॉजिटिव ये रहता है कि ये जो है फैक्टर फाइव को भी एक्टिवेशन में हेल्प करता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि फैक्टर फाइव का जो है अल्टीमेटली काम क्या है, ये फैक्टर टेन सॉरी जो एक्टिवेटेड फैक्टर टेन है उसके साथ मिलकर जो है प्रोथ्रोम्बिनेज बनाता है, ठीक है। एंड सेकेंड थिंग क्या है, ये जो है एक्टिवेट करता है प्लेटलेट को, जो कि जो है रिलीज करते हैं फॉस्फोलिपिड, और जो है इनका फर्दर काम क्या रहता है, ये एक्टिवेट करते हैं फैक्टर टेन को, जिसकी वजह से जो अल्टीमेटली हमें क्या मिलता है, प्रोथ्रोम्बिनेज मिलता है, ठीक है। और प्रोथ्रोम्बिनेज जो है फर्दर जो है किस में हेल्प करता है एक्टिवेशन में, दैट इज थ्रोम्बिन। तो ये क्या करते हैं, एक दूसरे को एक्टिवेट कराने में इनका एक जो है पॉजिटिव फीडबैक इफेक्ट होता है हमारे थ्रोम्बिन का, ठीक है। तो यही पूरी जो है मैकेनिज्म है जो कि इन्वॉल्व रहती है फॉर क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, ठीक है, ब्लड।